है दिल मेरे ठहर ज़रा, तुझको भला Ahsas है। है दिल मेरे ठहर ज़रा, तुझको भला Ahsas है।
ब्रांड पहनने से या अच्छा मेकअप लगाने से ना किसी के मुंह पर स्टेटस नहीं आ जाता। जो गुर्बत की कालक है ना तुम्हारी शक्ल पे, वो वहीं रहेगी।
आदिल साहब से हम जो भी लेंगे, उनका घर, गाड़ी, चीजें, हम ये सारी चीजें आदिल साहब से कर्ज के तौर पे ले लेते हैं। जब तुम इस काबिल हो जाओगे ना, अपने पैरों पे खड़े हो जाओगे, हम उनकी सारी चीजें वापस कर देंगे, घर, गाड़ी, सारी चीजें।
अपने मफादात के लिए अपने और मेरे रिश्ते को दांव पे मत लगाओ, यही बेहतर रहेगा तुम्हारे लिए।
चाहे हम कितने बुरे क्यों ना हो ज़ैनब, आप हमारा हक मारकर किसी दूसरे को नहीं दे सकते।
हनान, तुमने गाड़ी चलानी किससे सीखी?
फहद से, इतनी गाड़ियाँ।
वैसे हनान, तुम्हें और प्रैक्टिस करनी चाहिए।
अभी तुम देखो कितनी अच्छी गाड़ी चलाता हूँ।
अम्मी, फिर तो मैं और हुमा पे भी गाड़ी चलाना सीखेंगे।
ना बाबा, मुझे तो तुम माफी रखो, सुनी होती है ड्राइविंग वगैरह।
अच्छा, क्या खाने चलें?
आइसक्रीम खाते हैं।
नहीं, चाट, बल्कि दोनों ही।
नहीं भाई, मैं तो आइसक्रीम नहीं खाऊंगी, फ्रूट चाट खा लूंगी।
अम्मी, आज तो आपकी तरफ से ट्रीट बनती है।
हाँ, मेरे पास कुछ पैसे हैं, जो तुम लोगों ने कुछ खाना है मैं खिला दूंगी।
जबरदस्त, ये हुई ना बात।
आज हिना की बहुत याद आ रही है, उसकी वजह से हम सब कितने खुश हैं।
अम्मी, आप परेशान ना हो, आदिल भाई हिना आपी का बहुत ख्याल रखते हैं, वो उनको बहुत खुश रखते हैं।
वो बहुत अच्छे इंसान है, लेकिन फिर भी दिल को एक धड़का सा लगा रहता है।
अच्छा बस छोड़े, अब आप परेशान ना हो।
चलो।
तुम्हें मालूम है डैड ने अच्छा खासा बड़ा घर लेकर दिया हिना की फैमिली को।
What?
जी, पूरे 5 करोड़ रुपए गायब हैं कंपनी के अकाउंट से।
Oh, I was just saying कि इतनी हैवी अमाउंट खर्च करते हुए डैड ने तुम लोगों के बारे में नहीं सोचा। That's not good.
मेरी तो समझ में नहीं आ रहा डैड को हुआ क्या है।
होना क्या है यार, माफ हो गया उनका दिमाग। He is just like a puppet now.
हाँ, बट सी, अगर ऐसे ही वो पैसे खर्च करते रहे, यही सिचुएशन रही, तो तुम लोग क्या करोगे?
जायदाद, प्रॉपर्टी, कुछ भी नहीं बचेगा। तुम देखो लोग कितने बेगैरत हो गए हैं यार, और उनकी फैमिलीज तो oh my God,
That's so bad. आपने मुझसे कुछ कहा?
I am glad कि आपको पता चल गया कि मैं आप से बात कर रही हूँ। पर क्या आप बच्ची हैं? समझ में नहीं आता कुछ।
मैं समझा देती हूँ, तुमने डैड से शादी उनके पैसों की वजह से की, मगर हम तुम्हें कामयाब नहीं होने देंगे।
लिसन, तुम्हें ज़रा भी शर्म नहीं आई डैड से इतनी रकम लेते हुए? तुमने और तुम्हारी फैमिली ने जो हमें लूटने का प्लान बना रखा है ना, you can see that.
और तुम्हारी इस लूट मार मचाने के बाद ये लोग तो तुम्हें छोड़ेंगे नहीं।
And you know Miss Hina, तुम्हारे लिए बेहतर यही है कि तुम यहाँ से खुद चली जाओ।
खुद चली जाए? जुहेब, हमें इसे धक्के देकर क्यों नहीं निकाल रहे? Just get rid of her.
इतनी जिल्लत, इतनी बेइज्जती, अल्लाह तूने मेरी किस्मत में क्या कुछ लिखा है। अपनी खुशियाँ, अपने सारे अरमान दांव पर लगाकर अगर मैंने अपने घर वालों के लिए सुकून खरीदने की कोशिश की तो मैंने क्या बुरा कर दिया ऐसा जिसकी तू मुझे इतनी बड़ी सजा दे रहा है।
क्या बात है, खैरियत? दरवाजा लॉक था?
ये लोग मुझे इस घर से निकालना चाहते हैं।
क्या मतलब?
सब मुझसे झगड़ा कर रहे हैं कि आपने अम्मी को घर क्यों दिला दिया।
ये बात है।
घर आपने अपनी मर्जी से दिलाया ना, मैंने तो आपसे नहीं कहा था दिलाने के लिए, तो फिर सब मुझसे क्यों झगड़ा कर रहे हैं?
आओ आओ मेरे साथ।
कहाँ लेके जा रहे हैं आप मुझे?
निमरा, जुहेब।
ये तुम में से किसने इससे बात की है यहां से जाने की? किसकी इतनी जरूरत हुई है? कुछ पूछ रहा हूं तुमसे।
डैड, आपने भी तो इससे हमारे मुकाबले खड़ा कर दिया। We can not tolerate her. और हमारी जायदाद पे इसका या इसके घर वालों का क्या हक है?
तुम्हारी जायदाद? होश में तो हो तुम। इतने खुद गर्ज हो गए हो तुम लोग कि तुम्हें अपने अलावा कुछ और सुझाई नहीं देता।
I am sorry dad, लेकिन हम इसे बर्दाश्त।
क्या मतलब है तुम्हारा? क्या मतलब बर्दाश्त नहीं कर सकते? बीवी है मेरी, निकाह करके लाया हूं इसे इस घर में। इस नाते तुम्हारा क्या रिश्ता बनता है इससे, उसको तो समझो।
तो डैड क्या चाहते हैं आप? हम इसको मम्मी की जगह दे दें,
वो
यही चाहते हैं ना आप? हरगिज़ नहीं। I am sorry dad, लेकिन इसकी इतनी हैसियत।
Shut up! तुम मुझे हैसियत बताओगे? तुम पता है क्या हैसियत है इसकी? ये मेरी बीवी है, ये हैसियत है इसकी। इस घर की मालकन है ये हैसियत है इसकी। आज के बाद तुम में से किसी ने इसके साथ इस किस्म की बात करने की कोशिश की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, याद रखना। हैसियत बता रहा है,
एक्सक्यूज मी डैड, जाने से पहले ये फैसला कर लीजिए कि आप इसके साथ रहना चाहते हैं या हमारे साथ।
इस घर की मालकन है ये, और इस घर में सिर्फ इसका हुक्म चलेगा। तुम लोग अगर कंफर्टेबल फील नहीं करते हो इसके साथ तो go and find a place for yourself, that's your choice.
चलो आओ तुम, चलो आओ।
शुक्रिया,
आपने मेरी इज्जत रख ली, आपका एहसान मैं कभी नहीं भूलूंगी।
इसमें एहसान वाली कौन सी बात है, बीवी हो तुम मेरी और तुम्हारा ख्याल रखना फर्ज है मुझ पे।
कभी दूर है कभी पास है, कभी पास है कभी आस है। ये जिंदगी जो एक सराब है, कांटों में
यहाँ आने से पहले मैं फैसला करके आया था, तो मेरी तरफ से आप बेफिक्र
गुलाबी रंग जर्द हो रहा, क्यों बता।
अब ये तो तुम्हारे सोचने की बात है ना कि एक बिजनेस से दूसरा बिजनेस कैसे स्टार्ट किया जा सकता है।
दिल मेरे ठहर ज़रा, दिल मेरे ठहर ज़रा।
ओह my God, इतनी इंसल्ट कम है कि डैड ने इस घर का मालिक उसको बना दिया और हम तो नौकर बन के रह गए यहाँ पे। कंग्रेचुलेशंस।
वैसे मैंने कभी नहीं सोचा था कि डैड ये करेंगे।
इस मामूली सी लड़की को सर पे चढ़ा दिया, अब वो जिस तरह चाहेगी हमारे साथ बिहेव करेगी।
इससे ज्यादा क्या होगा, उसको इस घर का मालकिन बना दिया और हमें नौकर।
बहुत हो गया, मैं अब यहाँ एक मिनट भी नहीं रुक सकती। मैं उसकी शक्ल नहीं देखना चाहती।
कहाँ जा रही हो निमरा?
ये अब मेरे डैड का घर नहीं, उनकी बीवी का घर है।
वैसे दिल तो मेरा भी नहीं करा कि यहाँ रुकूं,
कहाँ जाएंगे? बहुत घर हैं क्या तुम्हारे पास?
ऊपर से ऑफिस में सिर्फ एक मैनेजर बन के रह गया हूँ मैं ऑफिस में।
मुझे तो अब ऐसा लगने लगा कि जैसे हमें अब इसी तरह ही जलील होकर रहना पड़ेगा।
जब नौकरों को घर का मालिक बना दिया जाए तो यही होता है।
I think हमें जल्दी कुछ डिसाइड करना चाहिए। हम में से कोई भी ये बर्दाश्त नहीं कर सकेगा।
ओ फापी, आज इतना मजा आया, यकीन ही नहीं आ रहा कि हम कभी इतना भी घूम सकते हैं।
ये आप लोगों को मजा आया, मैं थक गया हूँ काफी।
जाओ जाके आराम कर लो। बेटा, हिना को तो फोन मिलाओ, इतने दिन हो गए उसका कोई फोन ही नहीं आया।
हेलो आपी, कैसी हैं आप?
मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तुम लोग कैसे हो?
हम बिल्कुल ठीक हैं और आज हमने बहुत एंजॉय किया।
क्या मतलब?
हनान हमें आज अपनी गाड़ी में अपने साथ घुमाने लेके गया था, हमने बहुत एंजॉय किया। आइसक्रीम, चाट, गोलगप्पे सब कुछ खाया।
फिर तो आज सब बहुत खुश होंगे, है ना?
बहुत, इतना खुश, इतना खुश कि मैं आपको बता भी नहीं सकती। आपको भी बहुत मिस किया, लेकिन फिर ये सोचा कि आप भी तो वहाँ कितना एंजॉय कर रही होंगी।
हाँ, मैं भी बहुत खुश हूँ, बहुत एंजॉय करती हूँ यहाँ पे।
अच्छा, अम्मी से बात करें, वो आपको बहुत याद कर रही हैं।
हेलो, हाँ बेटा, कैसी हो तुम? कितने दिन हो गए तुमने कोई फोन ही नहीं किया।
अम्मी आप लोग प्लीज़ मेरी फिक्र अब छोड़ दें और आप खुश रहा करें बस।
कैसे तुम्हारी फिक्र छोड़ दूं बेटा, तुम्हारी वजह से तो आज ये सब खुशियां हमें नसीब हुई हैं।
अम्मी प्लीज।
मनाल बिल्कुल ठीक कह रही है, ये सारी बातें बिल्कुल फजूल हैं, प्लीज़ मत क्या करें ऐसी बातें मुझसे।
अच्छा, कब आओगी तुम?
ये बहुत डिप्रेस हो रही थी, इसलिए यहाँ पे ले आया इसको। अब समझाए ना इसे कुछ, अब जो होना था वो तो हो गया, अब क्या कर सकते हैं हम।
क्या समझाऊं इसे जब मुझे पता ही नहीं है कि क्या हुआ, हुआ क्या है।
पहले कभी मेरी जिंदगी में ऐसी सिचुएशन भी नहीं आई।
कैसी सिचुएशन भाई?
घर से निकाल रहे हैं हमें।
ओह, ये तो होना ही था।
एक मिनट, आप अंदर जाओ। रिशान अंदर जाओ। Just don't talk in front of him, please.
It's okay, मुझे तो खैर पहले से ही पता था।
क्या पता था आपको पहले से?
I am sorry Zohaib, लेकिन इस उम्र में जब शादियां होती हैं ना तो मर्दों की अक्ल पे पर्दे पड़ ही जाते हैं। वो वही करते हैं जो उनकी जवान और खूबसूरत बीवियां कहती हैं।
जी, वो प्रायोरिटीज बदल गई हैं डैड की।
इतनी इंसल्ट की थी हमारी, वो भी उस लड़की के सामने जिसको मैं बर्दाश्त भी नहीं कर सकती। इमेजिन, मेरे बेटे की टीचर थी वो।
वक्त कभी कभी रंग दिखाता है।
मैंने सोच लिया कि अब हम उस घर वापस नहीं जाएंगे,
क्यों? तुम्हारे पास अपना घर है कोई?
रेंट पे ले लेंगे।
फिर तो ज़ोहेब भी फैक्ट्री नहीं जाएगा।
बज़ाहिर तो यही लग रहा है।
तुम लोग कितने बेवकूफ हो। नए सिरे से जिंदगी शुरू करने की बजाय अगर तुम लोग कॉम्प्रोमाइज कर लो तो ज्यादा बेहतर नहीं होगा?
जी, कॉम्प्रोमाइज उस लड़की के साथ क्या हो गया?
इसके सिवा कोई चारा भी तो नहीं है।
तो क्या अब मैं उससे जाके दोस्ती करूं?
मैंने कॉम्प्रोमाइज करने को कहा है। कॉम्प्रोमाइज करने का मतलब दोस्ती करना हरगिज नहीं है।
What do you mean by that, please? क्या मतलब?
देखो, वक्त और हालात के तहत थोड़ी देर के लिए खामोशी इख्तियार कर लो। जब तो हालात तुम्हारे हक में होंगे ना, उस वक्त उस पे ऐसा वार करना, ऐसा वार करना कि उसे कोई रास्ता ना मिले।
I think हिरापा ठीक कह रही हैं। मरियम देखो, अगर अब हम मज़ीद कोई फस क्रिएट करेंगे तो डैड ज़्यादा इरिटेट होंगे और ये फ़िलहाल हम अभी अफोर्ड नहीं कर सकते। नहीं, बिल्कुल भी नहीं।
तुम अपना बिजनेस कब से स्टार्ट कर रहे हो?
कैसा बिजनेस है रापा, बस जो भी है यही है मेरा तो।
देखो सोहेब, अब ये तो तुम्हारे सोचने की बात है ना कि एक बिजनेस से दूसरा बिजनेस कैसे स्टार्ट किया जा सकता है।
कल के अगर मुझे कुछ हो जाता है तो क्या बनेगा इस लड़की का?
तो ऐसा करो, अपने लीगल एडवाइजर को बुला के उसकी फेवर में एक विल बनवा दो।
दिल मेरे ठहर ज़रा, दिल मेरे ठहर ज़रा।
राशिद, तुम्हें मालूम है आज तुम इतने दिनों के बाद आए हो कपड़े लेने के लिए, और साहब के इतने सारे कपड़े पड़े हुए हैं धोने के लिए।
नादिर भाई, कल से मेरी बहुत तबीयत खराब है, बहुत तेज बुखार है मेरे को।
यार जब तक बेगम साहिबा जिंदा थी तुम हर हफ्ते कपड़े लेने के लिए आते थे, अब मुझे लगता है तुम कामचोर हो गए हो।
रहने दे नादिर भाई, आप तो ऐसे ही बातें करते हैं जनाब, पहले कभी ऐसा हुआ है? ऐसी बातें करते हैं ये।
ये हमारी नई बेगम साहिबा हैं।
सलाम बेगम साहिबा।
वालेकुम सलाम। आज से आप लोगों के हर काम का ध्यान मैं खुद रखा करूंगी और मुझे बिला वजह कोई गफलत या लापरवाही बिल्कुल पसंद नहीं है।
जी बेहतर।
आपने बाहर लॉन की हालत देखी क्या हो रही है? सारे पौधे खराब हो रहे हैं, पानी आप डालते नहीं, घास कितनी बड़ी हो गई है।
बेगम साहब, मैं तो अपना काम पूरी जिम्मेदारी से करता हूँ।
मुझे उम्मीद है कि आइंदा भी आप पूरी तवज्जो से ही काम किया करेंगे आगे।
जी बेगम साहब।
और आप आज से जितने कपड़े ले जाने हैं, जो करना है, वो सारी जिम्मेदारी मेरी है। आप मुझसे पूछ के क्या करेंगे हर काम।
जी बेहतर है।
और मेरा ख्याल है कि अब आपको तो कुछ समझाने की जरूरत है नहीं मुझे।
आपको कोई शिकायत का मौका नहीं मिलेगा।
जी बेहतर, अब आप लोग जा सकते हैं।
सलाम बेगम साहब।
जी खुदा हाफिज़।
बेगम साहिबा, आपने बिल्कुल ठीक किया, इन लोगों पर सख्ती की बहुत जरूरत है।
आज मुझे तुम कुछ परेशान लग रहे हो।
नहीं, कुछ ऐसी बात नहीं है भैया जी।
देखो, मुझसे तुम कुछ छुपा नहीं सकते। तुम्हें तुम्हारे बचपन से जानता हूं, तुम्हारा चेहरा पढ़कर सब बता सकता हूं।
भैया जी बस मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि बच्चों की वजह से थोड़ा सा परेशान हूं, और ऐसी कोई बात नहीं है।
क्या उनकी हिना से नहीं बनती?
वही तो समझने की कोशिश कर रहा हूँ। Zohaib, Maryam, I don't know, मेरी बेटी निमरा, I don't know क्या इश्यूज हैं उनके, क्यों उसके इतने खिलाफ हो गए हैं। हालांकि बहुत ख्याल करती है वो, घर का भी उसने काफी जिम्मा उठाया हुआ है, सारी चीजें वही देखती है, बट स्टिल।
आदिल, एक दुनियादारी की बात बताऊं, बच्चों की एक नफ्सियात होती है, वो अपनी माँ बाप की जगह किसी और को आसानी से कबूल नहीं करती।
हाँ बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। यही सोच सोच के तो परेशान हो रहा हूँ कि कल कला अगर मुझे कुछ हो जाता है तो क्या बनेगा इस लड़की का। ये तो 2 सेकंड नहीं लगाएंगे, उठा के उसको घर से बाहर फेंक देंगे।
भाई अल्लाह ना करे तुम्हें कुछ हो जाए, अल्लाह तुम्हें दराज उम्र दे, लेकिन इसके लिए एक फ्यूचर प्लानिंग करनी पड़ेगी ताकि उसका मुस्तकबिल महफूज रहे। तो उसके लिए मेरी तजवीज़ ये होगी कि कोई इंश्योरेंस पॉलिसी या बिजनेस में पार्टनरशिप या उसके नाम पे कुछ शेयर्स।
हाँ you right, यही सोचना पड़ेगा क्योंकि नोइंग ज़ोहेब, मुझे नहीं लगता कि कारोबार में से या जायदाद में से एक फूटी कौड़ी भी देगा उसे।
तो ऐसा करो, अपने लीगल एडवाइजर को बुला के उसकी फेवर में एक विल बनवा दो।
Where there is a will, there is a way. <laughs> You're right. I agree. I agree, भैया जी. You're right. Thank you, भैया जी. आप हमेशा आते हैं और मेरे दिमाग के रोशनदान खुल जाते हैं। <laughs>
नादिर, नादिर,
जी बेगम साहबा।
खाने में क्या बना रहे हैं आज?
पालक गोश्त।
पालक गोश्त तो मुझे बहुत पसंद है।
और आदिल साहब को भी।
फिर एक काम करते हैं, खाना आज मैं बना लेती हूँ।
नहीं नहीं बेगम साहबा, आप रहने नहीं, इतनी गर्मी में और चूल्हे के पास खड़ी रहेंगी आप।
गर्मी से मुझे कुछ नहीं होता, बल्कि मैं तो सोच रही हूँ रोजाना खाना मैं खुद बनाया करूँ उनके लिए।
आप?
क्या बीवी अपने शौहर के लिए खाना नहीं बना सकती? <laughs> मैं देखती हूँ।
हाँ, क्या हुआ? खैरियत है? फोन किया है तुमने, अभी ऑफिस मिला था हूँ तुम्हें मैं।
हाँ यार, एक प्रॉब्लम हो गई है।
बताओ क्या हुआ?
जो फ्लैट तुम मुझे खरीद कर दे रहे थे उसके मालिक की अभी कॉल आई थी और वो 5 लाख रुपए फौरन मांग रहे हैं।
5 लाख देने? अभी तो दिए उसको मैंने 30 लाख। 5 लाख किस चीज के मांग रहा है वो?
हाँ तो तुम्हारे लिए कौन सी कोई बड़ी बात है यार। लोग तो मोहब्बत में पता नहीं क्या से क्या कर देते हैं, ताजमहल तक बना देते हैं, और तुम मेरे लिए एक छोटा सा फ्लैट नहीं खरीद सकते?
मेरी जान, ताजमहल भी ले देंगे आपको, फ्लैट ले दिया तो ताजमहल भी ले देंगे। परेशानी किस चीज की है? और बताओ, कुछ और चाहिए? कुछ भी बोलो। अच्छा,
तुम्हें शर्म नहीं आती? ये शादीशुदा एक बच्चे का बाप है। तुम जैसी लड़कियां।
How dare you? तमीज नहीं है तुम्हें?
मुझे तमीज नहीं है, और तुम बेवफाई कर रहे हो। शर्म नहीं आती ऐसी हरकतें करते हुए?
बात सुनो, मेरा जो जी चाहेगा वो मैं करूंगा। तुम्हारी औकात क्या है?
पता है मुझे, तुम्हारी नजरों में मेरी कोई वैल्यू नहीं है। तुम खुद क्या एक बेगैरत इंसान हो, मेरे बाप का पैसा लड़कियों पे लुटा रहे हो।
गैरत? बेगैरत कहा तुमने मुझे? बेगैरत हूं मैं? बाप की बात करती हो, उस बाप की जिसकी मिन्नतों पर तुम्हें मैं इस घर में लेकर आया हूं। बात सुनो, मुझे तुम्हें इस घर में नहीं रखना। निकलो यहां से।
मुझे भी तुम्हारे साथ नहीं रहना।
पापा पापा प्लीज ऐसा मत करें, मम्मा को घर से बाहर मत निकालें।
चुप! खबरदार जो अपनी माँ की साइड ली मेरे सामने तुमने। चुप! चलो अपने रूम में चलो। बेगैरत बोल रही है मुझे।
जिसने खाना खाना है खाए, और जिसने नहीं खाना खाना, खाने में से कीड़े निकालने के बजाय अपने कमरे में चले जाए तो ज्यादा मुनासिब है।
दिल मेरे ठहर ज़रा, दिल मेरे ठहर ज़रा।
ये सालन मैंने स्पेशली आपके लिए बनाया है।
अरे वाह, ये तो मेरे पसंद का सालन लग रहा है, हैं?
हाँ।
बस।
लगता है कि तुम्हें पता चल गया है कि मुझे क्या क्या पसंद है।
जी।
साहब जी, आपकी पसंद की सारी डिशेस मैंने बेगम साहिबा को बता दी हैं।
यानी कि इसका मतलब यह है कि आज से बेगम साहिबा मेरे लिए खाना बनाया करेंगी।
बेगम साहिबा भी यही कह रही हैं।
अच्छा, शुक्रिया नादिर। Very good.
ये भी ट्राई करिए, भी मैंने बनाया।
Thank you. Chicken बनाया है।
इतना ऑयली है, छोड़ो इसे।
जिसने खाना खाना है खाए, और जिसने नहीं खाना खाना, खाने में से कीड़े निकालने के बजाय अपने कमरे में चले जाए तो ज्यादा मुनासिब है। क्या हुआ? इसे क्या हुआ?
पता नहीं, शायद फिर झगड़ा करके आई है।
जाओ जरा देख लो प्लीज।
आप खाना खाए, मैं देखती हूँ।
क्या खाना खाना है?
नादिर।
जी बेगम साहब।
एक काम करें, निमरा के कमरे में खाना ले जाएं जल्दी से।
क्या निमरा बीबी आई?
आ गई हैं, कुछ परेशान भी हैं। आपने उनके खाने पीने का खास ख्याल रखना है।
जी बेगम साहबा, बहुत बेहतर।
वो सुहेब और मरियम ने खाना खाया है?
पता नहीं बेगम साहिबा, यहाँ तो कोई भी नहीं आया।
अच्छा, तो फिर आप एक काम करें, खाना उनके लिए भी ले जाएं।
जी बेगम साहिबा। बेगम साहिबा, आपको सबका कितना Ahsas है।
इतनी जिल्लत और इतनी बेइज्जती मैं क्यों उस घटिया शख्स के हाथों सह रही हूँ? क्या यहाँ कम जिल्लत है कि ना चाहते हुए भी मैं मजबूर होकर यहाँ चली आई हूँ? और डैड समेत कोई भी मुझे पूछने नहीं आया।
निमरा बीबी खाना खा लें।
किसने भेजा है?
वो जी
डैड ने भेजा है?
ना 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 नहीं, वो
फिर
हीना बीबी।
जब भूख नहीं है लेकर जाए।
बेगम साहिबा ने कहा था खाना यहीं रख दो।
मैं आपको कह रही हूँ ना, वापस ले जाएं।
खाने से कैसी नाराजगी? ये खाना तो वैसे ही आपके अपने डैडी के घर का है। रिश्ते कहने या ना कहने से ख़त्म नहीं होते, इसे Ahsas जिंदा रखता है। हीना बीबी बहुत अच्छी इंसान है, वो सबका ख्याल रखने वाली है। आप अपने दिल से गुस्सा निकालें और उनके बारे में सोचें।
सुनने और कहने में बहुत फर्क होता है। घर तोड़ना तो बहुत आसान होता है, लेकिन बनाना उतना ही मुश्किल है।
दिल मेरे ठहर ज़रा, दिल मेरे ठहर ज़रा।
जी अंकल, आप?
ये सब क्या हो रहा है? तुमने वादा किया था ना कि तुम उसको नहीं रुलाओगे।
अंकल वो हरकतें ही ऐसी करती है कि मुझे गुस्सा आ जाता है।
क्या हरकतें कर दी उसने? और तुम जो घटिया हरकतें करते फिर रहे हो उसका अंदाजा है तुम्हें?
अंकल आप मेरी इंसल्ट कर रहे हैं।
इंसल्ट? इंसल्ट का मतलब जानते हो? इंसल्ट तो ऐसी करूंगा कि सारी जिंदगी याद रखोगे तुम।
अंकल मेरे ख्याल में गलत फहमी हुई है आपको। मैं काम करता हूँ, मैं कल आपको आके मिलता हूँ और हर चीज़ मैं आपको खुद से बताता हूँ।
खबरदार जो मेरे घर में कदम रखा तो टांगे तोड़ दूंगा तुम्हारी मैं।
अंकल आप क्या कह रहे हैं?
बिल्कुल ठीक कह रहा हूं मैं। मुझे ये सब कुछ बहुत पहले कर देना चाहिए था, लेकिन अपनी बेटी की वजह से बर्दाश्त कर रहा हूं मैं सब कुछ।
अंकल मैं कुछ समझ नहीं रहा हूँ, आप क्या करना चाह रहे हैं?
ये तो तुम्हें वक्त बताएगा कि क्या कर सकता हूं मैं तुम्हारे साथ। मैं अपनी बेटी को वापस ले आऊंगा।
अंकल वो आयमा की माँ है।
उसकी माँ है लेकिन तुम्हारी बीवी नहीं रहेगी।
जी क्या मतलब?
Bloody fool.
Uncle hello hello. अगर ऐसा हो गया तो सोने की चिड़िया हमेशा के लिए उड़ जाएगी और मैं ऐसा होने नहीं दूंगा।
क्या बात है, इतने गुस्से में क्यों है? क्या हुआ है?
इस घटिया आदमी को मैं सबक सिखा कर रहूंगा। इसने मेरी निमरा की जिंदगी को अज़ाब में डाल रखा है। आज मैंने उसकी आंखों में इतना दुख देखा है। It's enough. नहीं बर्दाश्त होगा मुझसे। You know
खामोश क्यों गए?
अकीला भी बहुत अपसेट रहती थी इसकी वजह से, बहुत ज्यादा। शायद इसी का दुख उसने अपने दिल को लगा लिया।
निमरा के लिए इस वक्त कोई भी जज्बाती फैसला करना बहुत गलत होगा।
हाँ, लेकिन वो खुद भी नहीं उसके साथ रहना चाहती।
सुनने और कहने में बहुत फर्क होता है। घर तोड़ना तो बहुत आसान होता है, लेकिन बनाना उतना ही मुश्किल है।
घर बनते बहुत मुश्किलों से हैं, मगर टूटते बहुत आसानी से।
ऐसे क्या देख रहे हैं?
वो भी यही कहा करती थी, बिल्कुल ऐसे।
क्योंकि हर माँ की यही ख्वाहिश होती है।
हाँ, लेकिन तुम तो उसकी माँ नहीं हो।
मेरे अंदर छुपी माँ उसके दुख को अच्छी तरह महसूस कर सकती है।
ऐ दिल मेरे ठहर ज़रा, तुझको भला Ahsas है।
सो बेबी क्या हुआ? क्यों रो रहे? भूख लग रही है? भूख लग रही है?
तो मुझे बहुत भूख लग रही है।
भूख लग रही है, माँ सदके जाए। मरियम अभी आ जाते खाना। रोते नहीं है बेबी, रोते नहीं है। आज अपनी पसंद का खाना बना।
खाना रख दो।
यार प्लीज को खाना खिलाओ, भूख लग रही है इसे।
गुड हैप्पी ठीक है,
तुम उठो तो बैठो, खाना डालते हैं उसको।
आ जाओ
ले भाई सिर।
बस ठीक है, thank you, जाएं आप।
चलो मेरा बच्चा। गुड।
खैर
अब क्या हुआ? You okay? गुस्से में लग रही हो?
Thank you, किसी ने इस घर में इस बात को रियलाइज कर लिया। आपकी बहन फिर से यहाँ पे आ गई है। एक तो पता नहीं इसने क्या तमाशा बनाया हुआ है, एक दिन रहती नहीं है फिर आ जाती है वापस।
तुम मिली उससे?
ना मुझे तुम्हारी बहन से मिलने का शौक है और ना जरूरत। अलबत्ता तुम्हारी नई माँ ने उनके लिए खाना जरूर भिजवाया था।
मरियम, मैं चीज सोच रहा हूं। मैं
क्या?
देखो, तुम, मैं और निमरा, हम तीनों ही नहीं चाहते कि हिना इस घर में रहे, राइट?
तो
तो क्यों ना आपस में झगड़ने की बजाय हम लोग मिलकर हिना के खिलाफ कोई महाज खड़ा करें। I mean, शायद इस तरह कामयाब हो जाए उसे यहाँ से निकालने में। What do you say?
I don't have any problem, लेकिन तुम्हारी बहन बहुत अनोइंग है, हर बात को तो इशू बना देती है।
जज्बाती भी तो है। Use it.
खुशी होती है मुझे तुम्हें खुश देखकर, और जब मैं तुम्हें खुश देखता हूँ तो मेरी सारी थकन दूर हो जाती है।
अगर मैं आपकी जिंदगी से चली जाऊं तो?
Wow, so happy. माशाअल्लाह Maryam, I'm so happy.
इसकी जरूरत नहीं है।
क्या मतलब?
क्या बात सुनूं मैं तुम्हारी? एक हद होती है कि नहीं? कब कब तक बर्दाश्त करूंगा मैं?
अच्छा फिक्र नहीं करो, कुछ दिन बर्दाश्त कर लो, फिर इस फैक्ट्री का मालिक मैं ही हूँगा।
ऐ दिल मेरे ठहर ज़रा, तुझको भला Ahsas है। ये सोई जागी धड़कने तेरी, ये कच्ची पक्की नींदें मेरी, क्यों उसके ही ख्वाब दिखाती है, क्यों बता ऐ दिल मेरे ठहर ज़रा।